फ्रेंड्स रेलवेज़ के अंतर्गत एक और Vacancy यहाँ पे आ चुकी है। नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे रिलीज़ कर दिया गया। ये जो Vacancy यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, यानी कि दोस्तों RPF की तरफ से यहाँ पे Vacancy आई है। इसमें SUB INSPECTOR के लिए यहाँ पे Vacancy रहेंगी और साथ ही साथ CONSTABLE के लिए भी Vacancy इसमें यहाँ पे आ चुकी हैं। तो दोनों के नोटिफिकेशन अलग-अलग हैं और दोनों के लिए आपको अलग-अलग यहाँ पे अप्लाई करना है। और अच्छी बात यह है कि इसमें मेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई करें, फीमेल कैंडिडेट्स भी आप लोग इसमें यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। क्वालिफिकेशन कोई भी ज़्यादा हायर क्वालिफिकेशन इसमें आप लोगों से यहाँ पे नहीं मांगी जा रही। सिंपल टेंथ क्लास पास है, दसवीं कक्षा पास है, आप लोग जो है इस Vacancy को अप्लाई कर सकते हैं। और या फिर जो है आप लोग ग्रेजुएशन भी रखते हैं तो भी बिल्कुल आप लोग इस Vacancy को अप्लाई कर पाएंगे। और ये ALL INDIA RECRUITMENT रहेगा, आप किसी भी राज्य से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, ALL INDIA ये Vacancy यहाँ पे रहेगी। तो नीचे देखिए रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स की वेबसाइट पे जो है इन्फॉर्मेशन ऑफिशियल यहाँ पे आ चुकी है। देखिए फोर्टीन्थ अप्रैल, फोर्टीन्थ अप्रैल तो दोनों ही ये Vacancy है। और देखिए इनके भर्ती के विज्ञापन के क्रमांक भी आपको दे दिए गए। Railway protection force, railway protection force, तो दोनों अलग-अलग यहाँ पे नोटिफिकेशन है। CONSTABLE और SUB INSPECTOR, तो CONSTABLE की भी है, SUB INSPECTOR की भी है। और इंग्लिश तो इंग्लिश, हिंदी भी है आपको, तो नोटिफिकेशन जिस किसी भी लैंग्वेज में आपको पढ़ना है तो आप लोग पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो CONSTABLE का जो नोटिफिकेशन है, आ, हम लोग यहाँ पे इस पे इंग्लिश लैंग्वेज पे यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और ये मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन जो है आज ही के दिन यहाँ पे रिलीज़ हुआ। ये CONSTABLE की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो CONSTABLE का ये जो RECRUITMENT है इसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। पंद्रह अप्रैल से ये फॉर्म बनाना पे शुरू हो जाएंगे और चौदह मई दो हज़ार चौबीस रात के बारह बजे तक आप लोग जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यदि आपका फॉर्म गलत भर जाता है तो फॉर्म के करेक्शन की डेट्स भी इसमें आपको यहाँ पे बता दी गई है। इसके बाद आप लोग यहाँ पे ध्यान देंगे तो जो CONSTABLE की यहाँ पे जो पोस्ट है इसमें चार हज़ार दो सौ आठ पद इसमें यहाँ पे शामिल किए जा रहे हैं, फोर टू ज़ीरो एट, तो फोर थाउजेंड टू हंड्रेड प्लस यहाँ पे वैकेंसीज यहाँ पे जो है, इसमें यहाँ पे इंक्लूड कर ली गई हैं। और इनमें मेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर पाएंगे, फीमेल भी आप लोग अप्लाई कर सकती हैं। ALL INDIA ये RECRUITMENT रहेगा और लेवल तीन आपको इसमें वेतन मिलेगा जो कि सेवन सी पी सी पे मैट्रिक्स वेतन ये रहने वाला है। इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये इसमें आपको यहाँ पे सैलरी इनिशियल शुरुआती जो है आपको यहाँ पे तनख्वाह मिलेगी। बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड आप लोगों से इसमें यहाँ पे मांगा जाएगा और अठारह से अट्ठाईस साल ये आपकी एज लिमिट यहाँ पे रखी गई। बाकी के यहाँ पे जो रिजर्व कैटेगरी है आपको एज में रिलैक्सेशन यहाँ पे मीन्स आयु में छूट इसमें आपको यहाँ पे दी जाएगी। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ ये वैकेंसीज़ यहाँ पे जो इसमें शामिल की गई हैं तो आपकी कैटेगरी में कितनी है और मेल फीमेल्स में ये Vacancy यहाँ पे कितनी रहेंगी। तो नीचे देखिए अलग से एक टेबल आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही है, आप लोग उस पर यहाँ पे ध्यान ज़रूर दें। तो देखिए सिक्सटीन्थ नंबर का ये जो पेज है ये जितनी भी Vacancy है मेल और फीमेल्स दोनों में यहाँ पे जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई हैं। मेल के इसमें पैंतीस सौ सत्तर पद हैं, three five seven seven, three thousand five hundred seventy seven और फीमेल के छः सौ इकतीस पद हैं। अलग से एक्स सर्विसमैन के 420 पद भी शामिल किए जा रहे हैं। तो आपकी जो भी कैटेगरी है आप लोग इसमें इंफॉर्मेशन चेक कर लीजिए और आपको इसमें जानकारी मिल जाएगी। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपके लिए आपकी कैटेगरी में मेल में या फिर फीमेल में आपके लिए कितनी Vacancy शामिल यहाँ पे की गई। इसके बाद देखिए अब हम लोग यहाँ पे इसकी क्वालिफिकेशन भी डिस्कस कर लेते हैं। तो CONSTABLE की पोस्ट के लिए सिंपल जो है आपको टेंथ क्लास पास होना ज़रूरी है। दसवीं कक्षा पास है, टेंथ क्लास पास है, बिल्कुल आप लोग इसमें अप्लाई करें। इसमें आप लोगों से ट्वेल्थ क्लास पास होना भी आपको यहाँ पे ज़रूरी नहीं है, ना ही कोई इसमें आपसे ग्रेजुएशन कोर्स आपसे मांगा जा रहा है। सिंपल टेंथ आपको यहाँ पे होना, पास होना आपका ज़रूरी है। और इसमें एक चीज़ आप लोग यहाँ पे ज़रूर देखें, वो रहेगा आपका फ़ीस का पेमेंट। तो फ़ीस जो है आपको इसमें यहाँ पे फिल करनी होगी। सब इंस्पेक्टर हो चाहे CONSTABLE हो, फ़ीस यहाँ पे सेम ही है और दोनों फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिलअप करेंगे तो दोनों की फ़ीस जो है आपको अलग-अलग पे करनी होगी। ठीक है, तो यहाँ पे एक टेबल आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई गई, आप लोग इसमें यहाँ पे ध्यान दें। ये देखिए, जितने भी एससी हैं, एसटी हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, फीमेल किसी भी कैटेगरी की हैं और माइनॉरिटीज़ हैं और इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास हैं, तो आपको ढाई सौ रुपये का ये फ़ीस का पेमेंट करना होगा। और ये सभी जितने भी कैंडिडेट्स फ़ीस का पेमेंट करेंगे ढाई सौ रुपये का, तो जब कभी भी आप लोग एग्ज़ाम देंगे तो एग्ज़ाम के बाद जो है आपका पूरा अमाउंट जो है ढाई सौ रुपये का ये आपको रिफ़ंड कर दिया जाएगा। ठीक है, बाकी के जितने भी कैंडिडेट्स हैं बचेंगे अलग कैटेगरीज़ के इसके अलावा, तो आपको पाँच सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट करना होगा। यानी कि इसमें अनरिजर्व हुए, ओबीसी हुए, तो ये बाकी की जितनी भी कैटेगरीज हैं तो आप लोगों को पाँच सौ रुपये का ही फ़ीस का पेमेंट करना है और पाँच सौ में से चार सौ रुपये जो है आपको आपके एग्ज़ाम के बाद ये आपके अकाउंट में रिफ़ंड यहाँ पे अपने आप कर दिए जाएंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई। अब देखिए इसमें आपका सिलेक्शन किस आधार पे होगा, सिलेक्शन का क्राइटेरिया आप लोगों के लिए क्या रखा गया है, कैसे इसमें आपका यहाँ पे चयन किया जाएगा। तो देखिए इसमें आप लोगों को RECRUITMENT प्रोसेस बता दी गई। सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, फिर जो है आपका फिजिकल एग्ज़ाम होगा, फिर जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर then जो है आप लोगों को आ, जो भी आपका मेडिकल की प्रोसेस है, तो फिर then उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, फिर then आपको ज्वाइनिंग आपको दे दी जाएगी। तो ये जो है आपके सिलेक्शन की लिस्ट या इंफॉर्मेशन आपकी रहेगी। तो ये मैंने आपको जानकारी दी सबसे पहले कांस्टेबल्स के बारे में। अब मैं आपको सब इंस्पेक्टर्स के बारे में भी आपको मैं बता देता हूँ।
तो यहाँ पे आप लोग देखिए, ये सब इंस्पेक्टर्स का नोटिफिकेशन है। RPF एसआई का ये नोटिफिकेशन रहेगा। सेम टू सेम वही डेट है, पंद्रह अप्रैल से चौदह मई, ठीक है। तो दोनों फॉर्म अलग अलग हैं, दोनों फॉर्म आपको अलग अलग यहाँ पे फिलअप करने होंगे। तो दोनों का फ़ीस का पेमेंट भी अलग अलग यहाँ पे होगा यदि आपके पास दोनों की क्वालिफिकेशन रहती है, ठीक है। तो डेट सेम टू सेम वही की वही है जो मैंने आपको शुरुआत में बताई। अब इसमें देखिए सब इंस्पेक्टर के यहाँ पे जो पोस्ट है मात्र चार सौ बावन पद इसमें शामिल यहाँ पे आप लोगों के लिए किए जा रहे हैं। लेवल छः आपको वेतन मिलेगा पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। तो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है तो आपका सैलरी जो स्टार्टिंग है पैंतीस हज़ार प्लस आपको यहाँ पे मिलेगी। बीस से अट्ठाईस साल उम्र यहाँ पे रखी गई। बाकी जो एज में रिलैक्सेशन है रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट को मिलने वाला है। बी वन आपसे यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पे मांगा जाएगा। देख लेते हैं कि हर कैटेगरी में ये कितनी पोस्ट आपके लिए मेल फीमेल में आपके लिए यहाँ पे शामिल की जा रही। तो नीचे आप लोग यहाँ पे टेबल पे आप लोग यहाँ पे ध्यान दें। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को मेल और यहाँ पे फीमेल, तो मेल्स के तीन सौ चौरासी पद हैं, फीमेल के अड़सठ यहाँ पे पद हैं। तो आप लोग देख लीजिए मेल के हर कैटेगरी में यहाँ पे ये पोस्ट आपको फीमेल्स की आपको बता दी गई। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कौन सी पोस्ट के लिए आपके लिए आपकी कैटेगरी में मेल और फीमेल में कितनी पोस्ट आपके यहाँ पे इसमें शामिल की गई। अब बात कर लेते हैं कि सब इंस्पेक्टर, तो सब इंस्पेक्टर में जो आपकी क्वालिफिकेशन है सिर्फ ग्रेजुएशन इसमें आप लोगों को चाहिए। मीन्स यदि आप लोग स्नातक हैं तो बिल्कुल आप लोग जो है इस पोस्ट के लिए आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। हिंदी की राइटिंग थोड़ी मेरी यहाँ पे बेकार है तो स्नातक मैंने लिख दिया, लेकिन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ग्रेजुएशन कोर्स इसमें आप लोगों से यहाँ पे आ, मांगा जा रहा है। कोई भी ग्रेजुएट डिग्री है, स्नातक है, आप लोग अप्लाई कर दें। INDIA ये Vacancy यहाँ पे रहेगी। इसमें भी फीस का पेमेंट सेम टू सेम वैसे का वैसा रहेगा जो मैंने आपको यहाँ पे थोड़ी देर पहले आपको बताया। सेवेंथ नंबर के पॉइंट में आपको वहाँ पे जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो सेवेंथ नंबर का ये वाला पॉइंट है, बिल्कुल सेम टू सेम वही फीस की इन्फॉर्मेशन है। S C, S Ts, ex serviceman, females और minorities, E W E B C, तो आपको ढाई सौ रुपये का और ये पूरा आपका वा, वापस हो जाएगा। बाकी जो भी कैंडिडेट्स हैं आपको पाँच सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट करना होगा, बाकी के चार सौ रुपये आपको वापस कर दिए जाएंगे। इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन भी देख लीजिए किस आधार पे इसमें आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो देखिए इसमें जो है आप लोगों से कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम है, फिर आपका फिजिकल है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, फिर देन आपका मेडिकल है, फिर देन आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, देन जो है फिर आपका सिलेक्शन जो है मेरिट के आधार पे आपका इसमें फिर हो जाएगा। फिर देखिए इसके बाद आपको बता दिया गया तो सब इंस्पेक्टर और CONSTABLE की जो भी आप लोगों का एग्ज़ाम है, ठीक है, नब्बे मिनट का होगा, एक सौ बीस सवाल इसमें आप लोगों से पूछे जाएंगे और एक बटे तीन आपकी इसमें यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होगी। तो ये नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे आप लोगों की फॉलो की जाएगी। नेगेटिव मार्किंग जो है थोड़ी टफ रहती है यहाँ पे, और RPF एसआई का पेपर थोड़ा जो है अच्छे लेवल का यहाँ पे पूछा जाता है, ठीक है। RPF CONSTABLE का टेंथ लेवल पे है, इसमें कंपटीशन ज़्यादा हाई आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। वैसे कंपटीशन दोनों में ही ज़्यादा हाई आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो एक बटे तीन आपकी नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी। तीन सेक्शंस में से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और Gk. मैथमेटिक्स में से 35, रीजनिंग में से भी 35 और Gk में से 50। तो ये जो है आपका सीबीटी का मीन्स कंप्यूटर बेस्ड जो आपका एग्ज़ाम है, तो उसके ये आप लोगों के टॉपिक्स रहने वाले हैं। तो दोनों वैकेंसीज़ को आप चाहें तो फिलअप आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। फॉर्म की जो स्टार्टिंग जो डेट है पंद्रह अप्रैल से आप लोगों के यहाँ पे फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। यानी कि कल ही से फॉर्म फिलअप यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे और कल से एक महीने तक जो है आप लोग इस Vacancy को आवेदन कर सकते हैं। चौदह मई आवेदन करने की लास्ट डेट रहेगी। इन्फॉर्मेशन मिली है तो वीडियो को लाइक करना और सभी फ्रेंड्स लोगों को आपने जो है इस वीडियो को आपको शेयर कर देना है। आपके जितने भी फ्रेंड्स जो हैं दसवीं कक्षा पास हैं, टेंथ क्लास पास हैं और ग्रेजुएशन पास हैं, सभी को इस वीडियो को आपको उनमें शेयर कर देना है। व्हाट्सएप आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं, शेयर सब्सक्राइब भी कर लेना चैनल को, जिससे आगे की Vacancy की डिटेल भी आगे आपको मिलती रहे। मिलता हूँ अगले वीडियो में। Thank you so much.